Hi friends, मैं आपका दोस्त azmath. आज की अपनी ओरिजिनल देसी murgi palan की टॉपिक है। आज ओरिजिनल देसी murgi ke bacho का जो वीडियो में दिख रहा है आपको, ये 54 days के बच्चे हैं। तो आज देखते हैं क्या देंगे इसे खाने में। देखिए फिनिशर फीड और मक्का दो मिले हुआ फीड यहाँ पर खाने के तौर पे रख दिए। एक बार बच्चे देखिए काफ़ी बड़े हो रहे हैं ना दिन ब दिन। मुर्गे की चोंच देखिए, ये मुर्गा मुझे बहुत अच्छा लगता है। daily इसकी चोंच देखे बगैर चैन नहीं आती है। daily खोलते ही उसकी चोंच दिखती है मुर्गे की। अच्छा है, एकदम अच्छा है। एक बार खोल लेते हैं, सारे बाहर आएंगे जब मॉर्निंग के टाइम पे, बहुत मज़ा आएगा। फास्ट उड़ लेते आएंगे ना, बहुत मस्त दिखेंगे। देखिए किस तरह से उड़ रहे हैं, ख़त्म। थोड़ा भी अपन पास रहेंगे ना तो मुंह पे आ जाएंगे पूरे। अभी देखिए टोटल 27 है, अच्छे से एकदम फिट है, एक भी डैमेज नहीं हुआ है, एकदम अच्छे से तंदुरुस्त है सब बच्चे, मस्त एक्टिव में उड़ रहे हैं, खेल रहे हैं, मस्त है। तो अभी हम फ्रेश वाटर दे दिए और दाने के थ्रू पे मक्का और फिनिशर फीड दो मिक्स कर कर दी है। एक बार देखिए बच्चे उड़ रहे हैं, हाँ मस्त उड़ रहे हैं, एक्टिव भी है, मस्त है, अच्छे से दिन ब दिन बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अभी 2 महीने के बाद देखेंगे कि कितने तेज़ी से बढ़ेंगे बच्चे। अभी यहाँ पर आज डे 54 है दोस्त आज। तो देखिए सारे बच्चे अच्छे हैं। अभी नाइट हो गई है, नाइट में एक बल्ब लगा देंगे, 2 बल्ब थे ना पहले, अभी एक ही बल्ब है अंदर। तो क्योंकि बाहर आजकल बहुत ठंडी ज़्यादा हो रही है ना दोस्त, ठंड का मौसम है, इसीलिए तो बच्चों को हिफाजत से रखने के लिए हमें डेफिनेटली बल्ब लगा देंगे तो कुछ टेंशन नहीं रहेगी। यहाँ पर देखिए अंदर एक बल्ब है, इधर का बल्ब तो चले गया है, अच्छे से एकदम सारे बच्चे एक्टिव में हैं अच्छे से। मुंडी ये वाइट वाला भी मुर्गा निकलेगा शायद, देखेंगे पूरा वाइट हो गए, अगर से निकलेगा वाइट ही वाइट मुर्गा बनेगा तो बहुत मज़ा आने वाली है आगे के वीडियोस में। ताकि अगर से वो वाइट मुर्गा निकल गया ना मस्त रहेगा। आज तक वाइट मुर्गा अपने पास एक भी नहीं निकला है, फार्म के पास भी और यहाँ पर भी। तो देखते हैं वाइट निकलेगा या नहीं निकलेगा, मुर्गा निकलेगा या murgi निकलेगी, कमेंट बॉक्स में बताना देखकर। फिर कल मिलते हैं। अभी आज तो नाइट हो गई है, पानी का टप अंदर रख दूंगा धीरे से और दाने के भी अंदर रख देकर मूछ देंगे आज। अभी देखिए दोस्त पानी का और दाने का दो बर्तन अंदर रख दिया हूँ और लाइट भी चल रही है। लाइट भी जला कर रखने का एक प्लस पॉइंट क्या है अपने को, जो कुछ भी हानिकारक चीज़ जैसे कि चूहा हो जाए, बिल्ली हो जाए, कुछ भी आवाज़ करे या अंदर आ जाए तो बच्चे एकदम शोर करेंगे, तुरंत अपन आ जा सकते हैं वो शोर, शोर सुनकर। तो ये प्लस पॉइंट एक रहती है। फिर मिलते हैं मॉर्निंग। अभी देखिए दोस्त नेक्स्ट डे मॉर्निंग शूट हो रहा है वीडियो। आज डेट 16/1/2022 है।
और बच्चों की एज 55 है। सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग का टाइम है। देखिए बच्चे देखिए कितने एक्टिव में अच्छे से। इसमें से बहुत सारे मुर्गे भी निकल सकते हैं, मुर्गियाँ भी निकल सकते हैं। ये बच्चे की दुम देखिए, स्टार्टिंग से भी जब छोटा था बच्चा तब से भी इसकी दुम उठी हुई ही है। अब काफ़ी बड़ा हो गया है ये। देखते हैं पूरा बड़ा होने के बाद कि, किस तरह इसी तरह से उठी हुई रहेगी दुम इसकी या नहीं रहेगी। देखिए अब किस तरह से आएंगे, फ्लाइंग जेट की तरह फास्ट आ जाएंगे। देख रहे हो आप, मस्त लगता है जब मॉर्निंग टाइम पे उड़ते हैं ना बच्चे तब। तो अभी हम दाने में क्या दिए, सेम सॉरी फिनिशर फीड और मक्का, दो मिले हुआ फीड दिए, दो मिक्स कर कर पीस कर। अभी पानी भी फ्रेश पानी दे देंगे आज। एक बार पूरे बच्चे बाहर आने दीजिए। देखिए किस तरह से उड़ रहे, मस्त लगता है जब उड़ते हैं। और एक बार बच्चों की ग्रोथ भी देख लीजिए, अच्छे ही है बच्चे सारे, एकदम फिट है। एक भी बच्चा कमज़ोर या डैमेज हुए जैसा तो मुझे तो नहीं लग रहा है। सब बच्चे अंदर आ रहे हैं, बाहर जा रहे हैं। और चील, बिल्ली, नेवल इस तरह के आइटम से बचाने के लिए आपको ये जाली बहुत ज़रूरी रहती है दोस्त। ऊपर से भी इस तरह की जाली डाल दोगे तो और भी बेहतर रहेगा। अभी पानी आए तो मुश्किल रहेगा, इसलिए डायरेक्ट मैं क्या करूँगा, अभी टीन डाल दूँगा ऊपर। थोड़े कल या परसों के वीडियोस में आपको वो भी नज़र आ जाएगा। ऊपर से भी टीन डाल देकर एक अलग पार्टीशन बना देंगे इसे, वो भी दिख जाएगा आपको क्या क्या करते हैं। डेली वीडियोस अपलोड करते जाएंगे। वो वीडियोस आप तक आने के लिए सिर्फ सब्सक्राइब कर लेकर बेल आइकॉन दबा लोगे तो मेरे जो भी वीडियोस रखूँगा वो हमेशा आप तक आएंगे दोस्त। देखिए सारे बच्चे अच्छे से खेल रहे हैं, बाहर निकले के बाद अच्छे एकदम फिट है। तो दाने के तौर पे हम क्या दिए हैं, मक्का और फिनिशर फीड मिले हुआ फीड और पानी, फ्रेश पानी बर्तन में इस तरह से दिए। अभी नाइट का टाइम हो गया है दोस्त, सारे बच्चों को अंदर मार दिया हूँ और अंदर हकाल कर बाहर से अभी अच्छे से पैक कर देंगे। उससे पहले एक बार बच्चे भी देख लीजिए, पानी और दाना भी रख दिया हूँ। लाइट जला कर रखने का प्लस पॉइंट यही है, नाइट में भी आराम से बच्चे दाना खा लेंगे, पानी भी पी लेंगे। जो बच्चा मॉर्निंग नहीं खाया है उसे शाम में भी आराम से मिल जाएगा फीड और पानी। इस तरह से फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ख्याल रखना और याद भी रखना और अगले वीडियो से आने के लिए।